हेलो दोस्तों my name is Priyanka Sharma और आप सब लोग कैसे हो? अच्छे रहो, स्वस्थ रहो। और लेट काफ़ी हो गया है, पौने एक समथिंग हो गया है। और मैं स्टडी कर रही थी, फिर उसके बाद मैंने अभी बिग बॉस देखा है और फिर मैं कल मॉर्निंग में जल्दी हॉस्पिटल भी जाना है तो इसलिए नींद भी बहुत तेज़ आ रही है बट मैंने सोचा कि जब एपिसोड देख ही लिया है तो अभी उसके ऊपर रिव्यू करना तो बनता है, कोई बात नहीं, नींद आ रही है, सो लेंगे भाई, थोड़ा कम सो लेंगे, बट फिर मैं लेट हो जाती हूँ, क्योंकि टाइम नहीं मिल पाता तो फिर सारा वो बैंड बज जाती है मेरे सारे काम मतलब वीडियो नहीं बना पाती कुल मिला के बात ये है। तो दोस्तों आज का आ, हमने देखा है संडे का शेखर सुमन सर ने रियली बहुत अच्छे से सबको एक कवाली के माध्यम से अच्छे से समझा दिया कि कौन क्या है, कौन कैसी गालियाँ दे रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, जो भी है। बट उन्होंने मतलब एक कॉमेडी के थ्रू उन्होंने वो सब चीज़ें बता दी। खैर, ये तो हुई शेखर सुमन सर की बात। अब उसके बाद फिर एक हाँ टास्क होता है सोने के ऊपर, सब लोग सो रहे होते हैं। वैसे तो अपन देखते हैं, निमृत भी सोती है, साजिद जी बिग बॉस हैशटैग महाराज हमारे वो भी सोते हैं, अब्दू रोजिक भी सोते हैं, आ, सब सोते हैं। लेकिन चलो टास्क करवाया, बेचारी आम जनता वही पिस रही है। और फिर उसके बाद अपनी टीना दत्ता, कंफ्यूज टीना दत्ता, कंफ्यूज टीना दत्ता का बर्थडे भी है। अब वो चाह रही है कि भाई बर्थडे में मुझे गिफ्ट में कैप्टनशिप मिल जाए। तो टास्क हुआ था उसमें पहले ही चल गया था भाई राजा के फेवरेट जो हैं दो, टीना एंड निमृत। बट टीना टीना भूल गई कि ये गेम है भाई, गेम है। आपने जो धोखा उस टाइम टास्क के समय जो टास्क बिग बॉस ने दिया था, वो वाला कि मतलब स्टैंड से रैप करवाना है, निमृत से कपड़े चेंज करवाने हैं दो बार, शिव का माइक उतरवाना है, मतलब Bigg Boss देख रहे हो तो ये वाला टास्क आपको याद रहेगा, याद होगा। तो इस टाइ इस टास्क में टीना ने क्या किया था? शिव की टीम का साथ दिया और उसको वो आ, क्या नाम है वो टास्क उसने मतलब साजिद जी हैशटैग Bigg Boss की टीम को वो टास्क जितवा भी दिया। बट वो चाहती थी कि रिटर्न में भाई आज हमारा बर्थडे है तो हमें कैप्टनसी मिल जाए। अब शिव और निमृत ने तो बात कर ली आपस में और शिव ने निमृत को कैप्टन बना भी दिया। तो भाई इसे बोलते हैं कर्मा। जैसे आज आप बोल रहे हो ना कि भाई पीठ में छुरा गोपा है, तुम लोग ये हो वो, तीन दिन में हम कैप्टनसी छीन लेंगे। तो भाई देखते हैं अब आगे क्या होता है, कैप्टनसी कैसे छीनते हो, कैसे क्या करते हो। देखते हैं। टीना दत्ता मिस मिस कंफ्यूज, मैं तो यही कहूँगी, टीना का नाम मैंने मिस कंफ्यूज रख दिया है। बट कर्मा कर्मा, आपने किसी के साथ गलत किया तो आज आपके साथ गलत हो रहा है, तो कैसा फील हो रहा है? How feel you miss Tina Datta? Hashtag confused, totally confused. प्यार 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 प्यार, भाई पहले प्यार प्यार बोल रहे थे, शालीन तो आज बोल रहा है वाइल्ड कार्ड आने दो, पता चल जाएगा भाई। जैसे प्रियंका और अंकित की दोस्ती है वैसी हमारी दोस्ती है। भाई ये तो बहुत ही बड़ा लोचा हो रहा है, ये लोचा तो समझ समझ में ही नहीं आ रहा, अपने तो समझ से ऊपर होके चला गया है। क्योंकि भाई पहले तो बोल रहे थे प्यार है प्यार है, सुंबुल बीच में आ रही है, अब सुंबुल अलग हो गई। तो भाई कौन सा प्यार, कैसा प्यार? वो फ़ोन कॉल आया था जो सुंबुल के फादर का, उसके बाद भाई कौन सा प्यार, कैसा प्यार, ये बोलते हुआ सुना। आज हमें नई बात पता चली कि जैसे प्रियंका और अंकित का रिश्ता है फ्रेंडशिप का, वैसे ही टीना और शालीन का है। वेरी गुड भाई, ये हमें तीसरी बात पता चली। बट मज़ा आ गया आज Bigg Boss कि एक तो मतलब जो आपने टास्क दिया है तो पहली बार बेचारी आम जनता जीती है बहुत मुश्किल से जीत, मतलब समझ रहे हो ना Bigg Boss.
चलो, कुछ तो फेयर किया, कुछ तो फेयर किया बिग बॉस आपने। थोड़ा बहुत ही सही पर किया। I appreciate you क्योंकि आप जहाँ गलत हो, वहाँ जनता गलत बोलेगी, जहाँ सही हो, वहाँ जनता सही बोलेगी। तो जहाँ पायस दे, वहाँ थे। अब अर्चना मैडम ने तो पानी वाला टास्क मना कर दिया, घर का राशन भी चला गया। फिर उन्होंने सॉरी भी बोल दी अर्चना ने। खैर चलो, सब बढ़िया जो हुआ आज का एपिसोड काफ़ी अच्छा था। बस अब देखते हैं कि आगे क्या होता है टीना वर्सेस निमृत, क्योंकि अब जो होगी ना भाई फसड़, उसका आइडिया भी नहीं लगा सकते आप कि क्या होगा। टीना ने जो धोखा उस टाइम पे दिया ना उनकी टीम को जिताने के लिए, वही धोखा आज रिटर्न घूम फिर के मैडम टीना हैशटैग कंफ्यूज्ड, उसको ये अच्छे से नज़र आ गया कि भाई मैंने क्या किया। कहते हैं ना, जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो आपने अपनी टीम के साथ अगर आप उस दिन खड़े रहते और खेलते, अपनी लॉयल्टी आप प्रूव करते, तो शायद आप वो टास्क जीत सकते थे। और वहाँ पे अगर आप दूसरे आम जनता वाली टीम के साथ आप रहते तो शायद आज गेम कुछ और ही होता। लेकिन आपने ट्रस्ट किया, शिव टीना शिव पे किया, टीना ने बिलीव निमृत पे किया, अब्दू पे किया, सब पे किया। बिग बॉस एक बात और पूछनी थी आपसे, जैसे BB six, BB sorry sixteen नहीं, बीबी तेरह में मतलब वो एक क्या चीज़ आई थी, पास्ता में भी पास्ता ही था ना, जो मतलब विशाल ने और रश्मि देसाई ने चुपके से खा लिया था। वैसे ही जो आज वो मतलब जो भी खाने के लिए आया था टीना और निमृत के लिए, फिर उन्होंने बॉक्स में रख दिया। तो पहले जो सीज़न होता था उसमें कोई ऐसे किसी का सामान चोरी करके खा जाता था तो पनिशमेंट मिलती थी, चाहे साले पूरे घर को पनिशमेंट मिलती थी। लेकिन ये क्या है, अब्दू रोज ही बार बार चोरी कर रहा है कैप्टन रूम से, कभी चॉकलेट ले रहा है, कभी क्या ले रहा है। फिर आज एम सी स्टैन और उसने जो निमृत और टीना के लिए जो भी आपने खाने के लिए भेजा है, फिर वो उसको चोरी करके खा रहे हैं। तो बिग बॉस ये क्या है? हला मतलब हर सीजन में आपका अलग-अलग वो चलता है क्या? रूल इज़ रूल, आप उनको सजा क्यों नहीं दे रहे हो भाई? गलत है बिग बॉस भाई, वो चुरा के खा रहे हैं तो भाई क्यों?
और शिव को भी ये परमिशन नहीं देनी चाहिए, क्योंकि शिव का गेम बिगड़ रहा है। हम हम चाहते हैं शिव आगे आए, इसलिए मैं आपसे बोल रही हूँ कि शिव का गेम पूरी तरीके से बिगाड़ रखा लेकिन पता नहीं ये बात शिव को क्यों नहीं समझ में आ रही है, क्यों नहीं आ रही है। और बाकी बिग बॉस प्लीज़ यार, हमने क्या सारे सीज़न देखे हैं तो हम देखते हैं ना तो फिर हमें तो क्या है, दुख लगता है। <laughs> शहनाज गिल की तरह बोलते हैं ना कि दुख लगता है तो सही में भाई मुझे भी दुख लगता है कि पहले ऐसे होता था तो आप दंड देते थे। तो बिग बॉस मैं चाहती हूँ ये कि अब्दू जो ये बार बार चोरी करता है ना, कैप्टन रूम से करता है या कहीं से भी करता है, चलो वो बच्चा है मतलब अपने देश का मेहमान है, एक्स वाई जेड वो जो भी है, बट वो है तो एक मतलब प्लेयर ही ना, आपके बिग बॉस हाउस में वो गेम खेलने ही आया है ना, तो वो एक प्लेयर है तो आप उसको प्लेयर की तरह ट्रीट करो ना। आप उसे एक छोटे बच्चे की तरह ऐसे अच्छा सा प्यारा सा क्यूट सा, खैर वो तो वो है है ना, बट कुछ तो सज़ा अब्दू अब्दू रोजिक के लिए भी बनती है ना, उसको भी तो कुछ ना कुछ भैया आप पनिशमेंट दो ना, क्योंकि बार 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 वो इस हरकत को कर रहा है तो आप उसको कुछ नहीं कह रहे हो तो उसकी ये हरकत बढ़ती जा रही है, तो आप बढ़ावा दे रहे हो बिग बॉस अब्दू रोजिक को। बट आज जो शिव ने किया है ना, निमृत को जो कैप्टन बनाया है, अब तो भाई आगे बम्पर धमाका होने वाला है। और आज अर्चना, सौंदर्या एंड प्रियंका आपने टास्क दिया, वो जीत गए और दूसरी टीम को नॉमिनेट कर दिया। चलो कहीं तो कुछ थोड़ा बहुत फेयर हुआ कि हमें आज देख के अच्छा लगा। बट और आज का अर्चना का जो भी था कि उसने टास्क के लिए मना किया, मे बी जैसे लग रहा था वैसे उस हिसाब से देखने में तो ऐसे लग रहा था कि सच में उसे जेन्युइन प्रॉब्लम है कि एक संतरा खाने से बीमार हो जाती हूँ, ठंडा पानी, चलो वो चेंज करके भी आ रही थी, उसने बोला भाई गर्म पानी ले आओ, लेकिन फिर आपने दंड दे दिया। दंड देने के बाद आपने बोल दिया कि आधा राशन चला जाएगा और वो चला भी गया।
अर्चना ने सॉरी भी बोला है। तो बिग बॉस बस अब आगे देखते हैं क्या होता है। बाकी मेरा तो यही है, थोड़ा अब्दू रोजिक को भी आप थोड़ा कुछ बोलें, क्योंकि ऐसे रूल्स घर के तोड़ेंगे तो बिग बॉस अनफेयर हो जाता है फिर। फिर ऐसे लगता है कि यार गलत हो रहा है। बाकी तो देखते हैं आगे क्या होता है बिग बॉस। बट मज़ा आ गया एपिसोड देख के। और तो बस टीना टीना मिस कंफ्यूज को समझ में आ जाए कि भाई वो क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही है, क्योंकि उसका तो भाई कुछ भी नहीं है। कंफ्यूज्ड कंफ्यूज्ड कंफ्यूज अब पौने एक एक बजने को जा रहा है बिग बॉस, अब तो हम सो रहे हैं। भाई नींद आने लग गई है, शो देख रहे थे, टाइम मिला शो देखा, तो मैंने सोचा शो सोने से पहले ही अपन इस एपिसोड का रिव्यू कर लेते हैं, क्योंकि बाद में तो भाई कल तो हॉस्पिटल चले जाएँगे, फिर तो सो सो टाइम मिले या ना मिले, तो इसलिए मैंने तो सोचा कि चलो भाई कोई बात नहीं, दस पंद्रह मिनट लेट सो जाएँगे अपन। पर बिग बॉस अब आप देखो ना, हम आपके लिए एक बजे तक जग रहे हैं, मतलब जैसे ही अपने घर के भी बहुत सारे काम होते हैं, सब कुछ होता है, फिर जैसे तैसे टाइम निकाल के हम बिग बॉस देखते हैं। फिर बिग बॉस देखने के बाद हमें पता चल जो चीज़ें होती हैं, फिर हम जग के आपके लिए हम रिव्यू कर रहे हैं, तो मतलब उस एपिसोड को देख के हम उस पर रिव्यू कर रहे हैं। तो बिग बॉस मैं चाहती हूँ यार, दिल से चाहती हूँ, रियली मैंने ऑडिशन भी दिया है, पता नहीं कभी अगर किस्मत में हुआ तो ज़रूर मैं बिग बॉस का हिस्सा बनना चाहूँगी। पर इतनी हम मेहनत कर रहे हैं, जग रहे हैं, सो नहीं रहे हैं, नींद आँखों में आ रही है, फिर भी हम ना रिव्यू कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि फ़ैन है भाई। मैं तो सच बताऊँ, मैं बिग बॉस की फ़ैन, पंखा, एसी, मैं सब कुछ हूँ। मैं बिग बॉस को बहुत डीपली देखती हूँ, तो इसलिए बिग बॉस थोड़ा अब्दू रोजिक को समझाइए और आगे देखते हैं मिस टीना दत्ता कंफ्यूज का क्या होता है और क्या नहीं। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और मैं चाहती हूँ कि मेरी जल्दी से मेरे जो चैनल है वो मोनेटाइज हो जाए। अभी तो वो मोनेटाइज भी नहीं हुआ है, पता नहीं कब होगा, सब आप लोगों के ऊपर डिपेंड है। तो थोड़ी अपनी Bigg Boss की फ़ैन को थोड़ा सपोर्ट करो please. Thank you and very much. Please video अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना। बाय, गुड नाइट दोस्तों।